Hi friends, very good morning. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बढ़िया होंगे। और हाँ, सैटरडे संडे के बाद आज मंडे का सेशन है और हम सब लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि मंडे का सेशन पे हम प्रॉफिट लेके ही बाहर जाए। तो इमीडिएटली जो हमें दिख रहा है कि ग्लोबल मार्केट से जो गिरावट का सिग्नल, जो रेड सिग्नल कंटिन्यू मिलता हुआ आ रहा था, वो कुछ हद तक सदर सुधरता हुआ मिला है और हमें एक ग्रीन सिग्नल मिल रहा है। वहाँ पे हमें जो गिफ्ट निफ्टी है, गिफ्ट निफ्टी कहाँ पे बिलोंग कर रहा है ना, 70 पॉइंट पॉजिटिव, यानी कि 25,254। इसके अकॉर्डिंग इंडियन मार्केट कहाँ पे ओपन हो सकता है। और मॉर्निंग अपडेट वीडियोस का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है कि हमने कौन सी कॉल कौन सी पुट के ऊपर काम करना है। गाइज ये जो है ये हमारा फुल टेक्निकल एनालिसिस प्लेटफॉर्म है जिसे हम 10 दिन तक सिखाते हैं आप लोग को small time frame, multiple time frame confirmation के साथ, साइकोलॉजिकल कंट्रोल के साथ डिसिप्लिन ट्रेडर्स कैसे बन सकते हैं। आप लोग सोच रहे हैं सर ऑप्शन ट्रेडिंग तो हमारा हाथ से जा रहा है तो क्या है सीख के, बट गाइज ये जो चार्ट है ना ये आपको stock, stock swing, option, option hedging सब कुछ बताता है। ओके चलिए, तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप नेक्स्ट बैच के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको फीस रिकवर प्लान भी कंटिन्यू रहता है sarkar traders की तरफ से। गाइस सीधा हम चलते हैं कि गिफ्ट निफ्टी हमें कहाँ बिलोंग करता हुआ मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जो गिफ्ट निफ्टी है अभी 25,246 और पिछले दिन हमने मार्केट को छोड़ा था 25,173। यह है निफ्टी का अक्टूबर फ्यूचर और यह है निफ्टी का अक्टूबर फ्यूचर के ऊपर global sentiments. Okay, GIFT Nifty क्या होता है? निफ्टी का फ्यूचर के ऊपर, करंट मंथ फ्यूचर के ऊपर ग्लोबल सेंटिमेंट्स, राइट। तो यहाँ पे लगभग हम देख पा रहे हैं 50 टू 80 पॉइंट का पॉजिटिव गिफ्ट निफ्टी अभी चलता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए अप डाउन कंटिन्यू हो रहा है। तो देखते हैं कैसे मार्केट ओपन होता है और इसके एक्सपेक्टेशन को अकॉर्डिंग गाइस जिन लोग इन्वेस्टर है, जिन लोग ट्रेडर्स है, स्टॉक ट्रेडर्स, उनके लिए भी कुछ स्टॉक है तो हम डिस्कस करेंगे GAIL, Apollo Tyre, Titan and Diffuse India Engineers. तो इसके ऊपर बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम चले जाते हैं कि कौन सी कॉल एंड कौन सी पुट के ऊपर मेरा व्यू क्या है। देखिए बहुत क्लियरली मैं समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। कभी भी मार्केट डाउन होता है ना, कभी भी मार्केट डाउन होता है ना, तो जो लास्ट रेड कैंडल रहता है, इस रेड कैंडल के ऊपर मार्केट को आना है। ओके, तो यहाँ पे भी हम देख पा रहे हैं लास्ट रेड कैंडल ये है और हमने लिए हैं 25,200 का सीई। क्यों लिए हैं? क्योंकि पिछले दिन भी, फ्राइडे के दिन भी मैं बताया था कि कॉल साइड का प्रीमियम ज़्यादा हाई है, तो यहाँ पे हमने जो आउट ऑफ द मनी है उसी को लिए हैं। तो जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ये जो प्राइस है ये आपको, ये आपको फर्स्ट चॉइस, फर्स्ट चॉइस यही रहेगा कि 142 3 के ऊपर थोड़ा सा स्टेबल करे तभी जाके एंट्री करे, अच्छा रहेगा। तो यहाँ से मिनिमम टारगेट जो मेरा रहेगा वो रहेगा आपको near about, near about 175 minimum target है ये, और उसके बाद का जो टारगेट है 200 के नियर अबाउट 200 एंड पॉजिटिव भी जा सकता है। और ऐसे सिचुएशन पे, ऐसे सिचुएशन पे हम अगर fifty, twenty five thousand one hundred put की बात करें तो देखिए ये हमारा एटीएम मनी हो सकता है मॉर्निंग सेशन पे। तो देखते हैं ये वीक हो जाएगा, ये वीक हो जाएगा, बट इसका जो जोन आ रहा है कहीं ना कहीं ये 75, 75 से लेके 50 ये जो जोन है, अगर इस जोन पे कभी आ जाता है, आज नहीं आएगा कल आएगा, तो ये इसका, ये जो 25,100 पुट है, इसका जो मैं सपोर्ट का एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये नियर अबाउट 40 अगर आजकल तक मिल जाए तो वहाँ पे एक सपोर्ट जोन बना सकता है। बट कभी भी ना सपोर्ट पे एंट्री नहीं लेना है, सपोर्ट पे एक कंफर्मेशन के बाद ही एंट्री लेना है, हमेशा मैं समझाता हूँ। तो ये जो वन आवर्स का टाइम फ्रेम है, आपको इसका स्मॉल टाइम फ्रेम का कंफर्मेशन देखना होगा और इसी चीज़ को अच्छा से समझ के प्रैक्टिस करके तभी stock Market में आना चाहिए, नहीं तो नहीं आना चाहिए। दूसरे के ऊपर कभी भरोसा मत कीजिए। मैं, मैं क्या बोलता हूँ कि मैं जो बोल रहा हूँ उसके ऊपर बिलीव मत कीजिए, आप खुद से उसके ऊपर ऑब्जर्व कीजिए, देखिए, समझिए, उसके बाद ट्रेड कीजिए। ओके, देखिए बैंक निफ्टी के ऊपर बातों बातों में आ चुका हूँ और बैंक निफ्टी का स्ट्राइक प्राइस की अगर बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताऊंगा कि जब दो दिन का छुट्टी होता है ना तो प्रीमियम डीके होता है। तो प्रीमियम डीके के बाद भी, प्रीमियम डीके के बाद भी अगर 51,800 का सीई सी, देखिए एक चीज़ आप लोग जरूर ऑब्जर्व करना कि ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया में एक sarkar traders ही है जो मार्केट ओपन होने से पहले हमें स्ट्राइक प्राइस दे देते हैं और कहाँ तक टारगेट होगा, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, ये भी बता देते हैं। तो आई थिंक और हर रोज दस बजे तक, 10 बजे तक आप लोग एक अच्छा प्रॉफिट भी कर रहे हो। ओके, तो मैं बैंक निफ्टी का 51,800 का सी के ऊपर डिस्कस करूंगा क्योंकि 250 मिनिमम रेंज, जिन लोग सेफ ट्रेडर्स हो, सेफ ट्रेडर्स को मैं बताऊंगा 310 के ऊपर स्टेबल करेगा तभी ट्रेड करो, अदरवाइज जिन लोग थोड़ा सा रिस्की ट्रेडर्स हो 250 के ऊपर 290, 285, 290 का एक फर्स्टली पॉजिटिव व्यू रख सकते हो। इसका क्लियर स्टॉप लॉस रहेगा, क्लियर स्टॉप लॉस रहेगा 200 से नीचे, 200 से नीचे आपको स्टॉप लॉस रहेगा और यहाँ से आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करके जा सकते हो। जैसे ही ये 310 के ऊपर चला जाएगा तो 350 एंड 400 की तरफ का टारगेट एक्सपेक्टेशन हो सकता है 51,800 का कॉल के ऊपर। क्लियर? ओके, तो इसके बाद अगर मैं, अ, पुट साइड में जाऊं तो पुट साइड डेफिनेटली जैसे निफ्टी के ऊपर बताया हो तो इसको भी बताऊंगा कि 51,800 का पुट पे भी ध्यान दिया तो ये वीक हो जाएगा, जैसे 400 के नीचे रेंज पे आ जाएगा और कहीं ना कहीं ये 250 के आसपास, 280 एंड 250 के आसपास एक सपोर्ट बन सकता है। फिर अगर और नीचे आ जाता है तो 200 एंड 180 ये जो जोन है यहाँ पे ये सपोर्टिंग बना सकता है। तो देखना यही है कि मॉर्निंग का 5 मिनट मार्केट क्या कंडीशन बना रहा है और मार्केट ओपन होते ही बाकी दिन के तरह डाउन आता है या फिर कुछ पॉजिटिव जाता है। देखिए कुछ दिन हमें दिखाई दिया है कि मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव जाता है, फिर उसके बाद गिरावट आता है। तो पिछले दिन जो हुआ था मैंने, अ, थर्सडे का वीडियोस में बहुत क्लियरली बताया था, बहुत क्लियरली पिन पॉइंट दिया था आपको कि निफ्टी का जो हाई लेवल है ये कहाँ तक जा सकता है। तो मैं 300 क्रॉस करने के बाद 400 बताया था और फिर देखो 490 यानी कि नियर अबाउट 500 जो साइकोलॉजिकल लेवल है वहाँ से मार्केट को डाउन हुआ। ओके, तो optionchain में अभी फिलहाल नहीं दिखा रहा हूँ, बट आपको एक चीज़ तो जरूर दिखाना चाहूँगा कि sarkar traders Telegram channel, okay, sarkar traders at the rate Kaushik Telegram channel, sarkar traders Telegram channel पे मत फंसना, वो फेक चैनल है। एट द रेट कौशिक जो है यही हमारा ओनली वन चैनल है। और यहाँ पे आज का निफ्टी का लेवल मैं दे चुका हूँ, आज का निफ्टी का लेवल दे चुका हूँ, जाके देख लेना। अदरवाइज मैं आपको sarkar traders वेबसाइट विजिट कराता हूँ कि वेबसाइट के अंदर जाके आप देख सकते हो। देखिए जो स्टॉक की डिस्कस कर रहा हूँ तो सबसे पहले हमारे सामने आ रहा है गेल इंडिया। ओके, तो गेल इंडिया के ऊपर अगर डिस्कस करें तो गेल इंडिया को क्या मिला है, गेल इंडिया को एक 2.5 गीगावाट का, अ, ऑर्डर मिला है और जॉइंट वेंचर में, जॉइंट वेंचर में इन लोग काम कर रहे हैं। तो डेफिनेटली गेल इंडिया के लिए एक अच्छा, अ, न्यूज़ है, पॉजिटिव न्यूज़ है। ओके, तो देखिए जो भी पॉजिटिव न्यूज़ वाला स्टॉक होता है वो सिर्फ एक दिन के लिए नहीं होता है। आपको दिखेगा कि पॉजिटिव न्यूज़ वाला स्टॉक एक दिन में डाउन हो रहा है, बट वो डाउन में सपोर्ट लेने के लिए आ रहा है और बेस बना रहा है। जो भी पॉजिटिव न्यूज़ वाला स्टॉक होता है वो बेस के लिए ना इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा होता है। अपोलो टायर, अपोलो टायर को देखिए जब से बांग्लादेश का सिचुएशन बना था तब से अपोलो टायर में थोड़ी सी गिरावट का सिचुएशन आया था और अभी इनमें बताया जा रहा है L I C, L I C जो है इन्वेस्टमेंट ब्रोकिंग हाउसेस जो L I C insurance corporation है वो क्या है, इसके ऊपर 4.98 टू 5.3 परसेंट, थ्री परसेंट कंपनी का जो शेयर के ऊपर इन्होंने न्यू परचेस कर रहे हैं। तो three lakh share, three lakh share इसमें आ रहा है जो इन लोग परचेस कर रहे हैं, जो कि zero point zero seven four seven stake आता है इसका, ठीक है। तो ये अपोलो टायर के लिए आई थिंक एक बेस्ट न्यूज़ है। लास्टली आता है टाइटन। टाइटन का Q two quarterly two result जो आया है वहां पे टोटल बिजनेस का ग्रोथ हुआ है 25%, is a very good news. Okay, jewellery segment पे इन्होंने 26% का ग्रोथ किया है और साथ साथ अगर आप देखेंगे कि वॉच जो घड़ी वगैरह बनाते हैं उनमें 20% का ग्रोथ हुआ है और आई केयर यानी कि चश्मा वगैरह बनाते हैं वहाँ पे 6% का ग्रोथ हुआ है। ओवरऑल बात किया जाए जो company added 75 shares, taking a gross real network, yes 75 new store इन्होंने लॉन्च किया है, जो कि इनको टोटल स्टोर हो गया है 3171 store. It's a very good news for Titan. और इन्वेस्टर को मैं हमेशा बताऊंगा कुछ स्टॉक का पोर्टफोलियो बनाइए, जैसे ACC, Asian Paint, Titan, SBI, इन सब स्टॉक में अगर खुद से पोर्टफोलियो बनाओगे आई थिंक एक बेटर पोर्टफोलियो आपको बनेगा। लास्टली आ रहा है आपको डिफ्यूजन इंजीनियर्स, इसके ऊपर क्या आ रहा है ना, इसके ऊपर भी इसका बिजनेस का ग्रोथ का कुछ न्यूज़ आ रहा है। तो इसमें हम देख पा रहे हैं 202 रुपया पर प्राइस के ऊपर 2.94% स्टेक कंपनी ने एवरेज प्राइस पे किया है। तो ये भी एक अच्छा न्यूज़ है, बट ये हमारे लिए अनकॉमन स्टॉक है। तो ज़्यादातर मैं ध्यान दूंगा कोई अच्छा स्टॉक जो आ रहा है यहाँ पे वो आ रहा है GAIL, Apollo Tyres and Titan. Investor जरूर इसके ऊपर ध्यान दे सकते हैं। बट इन्वेस्टर एक चीज़ जरूर फॉलो कीजिएगा, अगर आप निफ्टी 50 स्टॉक में ट्रेड कर रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आपको स्टॉप लॉस लेने का जरूरत ही नहीं है। आज एक बात सुन लो आप कि आपको स्टॉप लॉस रखने का जरूरत ही नहीं है। अब 6 महीने में नहीं तो एक साल में आप 15-20% का रिटर्न एक बार मिल ही जाएगा। बट थोड़ा सा बॉटम में बाइंग करना सीखो, थोड़ा सा बॉटम में बाइंग करना सीखो, ठीक है। आपको मैं अगर सडनली चार्ट दिखाऊं तो टाइटन का चार्ट आप देखो यहाँ पे कि ऑन डे का चार्ट कहाँ जा रहा है सर, ये देखने का कोशिश कीजिए यार। यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें लगा रखा हूँ। तो टाइटन डेफिनेटली मुझे लगता है आज का इंटरडे सेशन, तो पिछले दिन अगर इन्वर्टेड हैमर बना था और अगर 50 डेज 200 डेज मूविंग एवरेज देखेंगे ना तो डेफिनेटली बहुत अच्छा। देखिए जो हमारा जो 1 लैक्स टू 5 करोड़ का मिशन चल रहा है, 1 लैक्स टू 5 करोड़, अगर वो सिस्टम मेरा रेडी हो जाता तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे 50% अमाउंट मैं इस स्टॉक के ऊपर इन्वेस्ट कर देता। ओके, चलिए गाइस आज का वीडियो में इतना ही। कैसे लगा है जरूर बताना, और 1 लैक्स टू 5 करोड़ मिशन पे अगर शामिल होना है तो हमारे नीचे जो नंबर स्क्रॉलिंग हो रहा है उसमें आप व्हाट्सअप कर सकते हो। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, जय भारत।